एलो गाइस दस शेतन वर्मा एंड यू और वाचिंग मैं यूट्यूब चैनल सीस्पें इंस्टिट्यूट आज की वीडियो में हम मशीन लर्निंग का दूसरा एल्गोरिदम डिसकस करेंगे ठीक है लास्ट वीडियो के अंदर हमने सेम यह चीज डिसकस की थी कि के नियरेस्ट नेवदर हमने एल्गोरिदम को सौल्ब किया आज की वीडियो में हम देखेंगे कि करेंगे के मीन एल्गोरिदम को च्परी25 को आप्लाए करेंगे था क्लस्टर सैट ऊफड़ शेट फाय इन दॉत कर सकते हैं Wौही डेटाард या तो मैं डेटासेट मेरे पास में डॉट इरीस का जो पड़ा है या तो उसके साथ में जा सकते हैं या .csv फायल में जो भी data set है उसको भी use कर सकता हूं use the same dataset for clustering यूजी इम algorithm एक तो यह में algorithms के साथ में जाना है ठीक है और एक उसको k-mean algorithm के साथ में cluster करना है उसको तो clustering करनी है हमें basically k-mean and em algorithm और compare करना result of these two algorithms ठीक है and comment on the quantity of cluster so सबसे पहले हम em algorithm के साथ में जाएंगे em algorithm को समझेंगे em algorithm है क्या ठीक है कैसे काम करती है फिर k-mean को समझेंगे फिर बाद में इसका coding बाल पाट देखेंगे तो चलिए सबसे पहले मैं आपके लिए कुछ बता रहता हूँ em जो algorithm है उसको हम expectation maximization भी बोलते है अब मेरा कोई भेहन भाई बोलेगा भाईया expectation क्या होता है expectation क्या है यही नहीं बता मैं तो तो भाईया expectation for your kind information होता है ता हूँ x i into p of x i होता है अगर मैं expectation of x निकाल लो तो जैसे कि हमारे पास में probability given है x और p of x i 0 1 2 इसकी probability 1 by 3 1 by 3 1 by 3 तो हम कहां करते हैं basically expectation निकालने के लिए यह कर देते हैं ठीक है तो हमारे पास में जो भी answer आएगा this is called expectation और इसका maximization उसे कहते हैं यह है ठीक है तो यह बहुत ही popular technique है जिसके अंदर हम कोई भी parameters है probabilistic model के उसको हम estimate करते हैं ठीक है तो parameters कौन-कौन से होते हैं हमें पता ही है कि normal parameter हम बर्नौली के साथ में जाते हैं बर्नौली के अंदर कौन-कौन से नौर्मल जो Gaussian distribution उसके अंदर हमारे पास में दो parameters होते हैं में और standard deviation इस तरीके से parameter estimation के लिए expectation maximization is a very popular technique इसके थुरू हम बहुत ही आसानी से वह चीज कर लेते हैं many popular algorithms like जैसे हमारा hidden Markov model हो गया या फिर Gaussian mixture हो गया या फिर हमारा Kalman filter हो गया सारे के सारे यह तीनों के तीनों ही या फिर और भी है यह सब इम टेक्निक को यूज करते हैं भी या किसको यूज करते हैं इम टेक्निक को यूज करते हैं यह सारे यह सारे algorithms इम टेक्निक के साथ में जाते हैं चैसे हो hidden Markov model हो गौशन mixture हो यह Kalman filters हो कोई भी हो यह इम model को प्रिफर करते हैं it is beneficial when working with data that is incomplete मैं इसके बता रहता हूं applications कि अगर हमारा जो data है अगर incomplete data set है data है हमारे पास में और या फिर कोई उसके अंदर missing values है missing data points है हमारे पास में so or has unobserved latent variables latencies है basically तो उसके लिए बहुत कारगर चीज है भाई रामबान है कह सकते हैं उच जगह पर यह रामबान है okay so so अब मैं आपके अंदर आपको बताना चाहूंगा कि यह काम कैसे करता है how it does work so assume कीजिए assume कीजिए assume that we have two coins c1 and c2 तो जो c1 का जो parameter है c1 का जो parameter है वो माल लिया हमने थीटा वन और coin2 का जो parameter है वो थीटा 2 माल लिया अभी थीटा 1 क्या है भाईया probability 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 of getting head getting head और यह है probability of getting head in c2 with c2 यह with c1 with यह with c2 हमें पता है कि अगर हमारा coin unbiased coin है तो probably ठीक होती है भी यह सीधी सीधी खाक होती है लेकिन हम assume करने की 38 biased coin हमारे पास में biased coin है और इनके जो parameters है वो अलग-अलग parameters हमने assume किया है यहां पर ठीक है so हमें क्या करना है भी है यहां पर we want to find theta 1 theta 2 by performing mean a number of trials number of trials that is coin tosses okay so उसके अधार पर हमें यह assume करना है भाईया so हम एक ले लेते हैं कि experiment कर लेते हैं यार कि हमने five times एक coin को choose किया हमने एक पांच बार अलग-अलग coin को choose किया c1 हो गया c2 हो गया मैं हमने इसको segregate कर दिया coin A के साथ में और coin B के साथ में coin A के साथ में coin A कौन कौन सा भी या coin A वाला यहां पर है coin A ये रहा ये रहा coin A coin A ये रहा इसमें देखे इसकी value एक बार 9 head 1 tail आया एक बार 8 head 2 tails आया 7 head 3 tails आया ठीक है ये sample है इसका हमें पता है कि चितने भी samples है हमने उसके number of heads को यहां पर लिख लिए और number of tails को यहां पर लिख लिए probability of getting head मेरे को निकाल लिए है तो कैसे निकालूँगा मैं number of number of heads divided by number of heads plus number of tails ये हमें पता है भाया इसकी probability हम अराम से निकाल सकते हैं आपको भी पता है कि इसका formula अराम से हमारे पास में है कि हमने इसका जो parameter choose किया था for coin A this is for coin A that is theta 1 so theta 1 क्या हो जाएगा 24 head 24 plus 6 that is 0.8 यही same चीज parameter 2 के साथ भी जो कि किसका parameter है coin B का है probability value है head आने के तो यह हमने estimate की इस तरीके से वह अगी 0.45 ठीक है अब यहां तक तो हमें कोई दिक्कत नहीं है भी यह लेकिन क्या हो कि अगर मैं यह वाला यह वाली चीज गायब कर दूँ यहांसे एक चीज गायब कर दूँ क्या यह अब यह वाली value हमें नहीं पता यह नहीं पता अब कि यार यह जो सेंपल है यह वाला जो सेंपल है अरे सरी यह वाला जो सेंपल है किस coin से associated है coin B से associated है coin A से associated है यह अगर हमें नहीं पता तो भाया हम theta 1 की value कैसे लेके आएंगे और theta 2 की value कैसे लेके आएंगे question यह है ठीक है किस तरीके से तो हम theta 1 की value लेके आएंगे और किस तरीके से theta 2 की value लेके आएंगे जब हमें इस से एसोशेटर हर एक सेंपल से एसोशेटर उसका जो कॉइन है वो पता ही नहीं है तो उस जगे हमारी ये expectation maximization algorithm काम करती है तो वो कैसे काम करेगी चलिए उसके बारे में बात करते हैं चलिए यहां पर सबसे पहले step में चुकि हमें ठीटा A और ठीटा B जो ये parameter से associated with this coin coin A और coin B हमें इनकी initial value कुछ भी initial value ले लो कुछ भी मैंने ले ली 0.60 और यहां पर इसकी value ले ली 50 कुछ भी ले ली यार मैंने ऐसे randomly उठा ली कोई value अब यहां पर ये जो data है इस से associated हमें ये कुछ भी नहीं पता कि ये coin A से associated sample है या coin B से associated sample है ठीक है तो expectation step में मैं क्या करूँगा सबसे पहले expectation step में मैं probability निकालूँगा कि ये इसके साथ में associate होने की probability क्या है और इसके साथ में associate होने की probability क्या है अब आपको कि भाय साथ भाय यह कैसे निकालेंगे यह कैसे निकालेंगे इसके लिए मैं आपको बाइनोमियल थियोरम की तरफ थोड़ा सा लेके जाओंगा बाइनोमियल डिस्टिबिशन अगर आपने पढ़ा होगा तो आपको इसके प्रॉबाबिलिटी पी एम एफ पताई होगा एक्स हो गया ठीक है सो मेरा कुश्यन है कि भाईया प्रॉबाबिलिटी ओफ इवताई है प्रॉबाबिलिटी ओफ इवताई है वेन जेड ओफ ए है ठीक है प्रॉबाबिलिटी ओफ इवताई है तो यह क्या है कि बेसिकली प्रॉबाबिलिटी ओफ इस सेंपल बताई है यह सेंपल की आने की प्रॉबाबिलिटी क्या है जब हमने chosen जो coin है वो अगर हमारा A है और A की probability हमने expectation हमने ली थी 0.6 लिये ना initially मैंने 0.60 लिये और इसकी expectation of B लिया है मैंने 0.50 ठीक है तो यह बता ही है तो sample क्या है हमारा sample है हमारा है head tell tell head head tell अच्छा आसान सा ले लेते हैं कोई भी आसान सा ले लेता हूं मैं चलिए मैं खुदी से बना देता हूं असान सा मैं मैं पूछता हम भाया इसकी probability होता ही है head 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 a 2 3 4 5 6 7 8 9 10 और जब मैंने a choose किया है a has been chosen तो a choose किया है इसका मतलब क्या है इसका मतलब यह है कि भाया जो probability की जो value हो जाएगी नहीं यहापर पी की जो value हो जाएगी जो theta a की value हो जाएगी वो हो जाएगी 0.6 जो की है probability of head so 1-p जो हमें पता ही है हम जो q लेते हैं वो 1-p होता है basically वो क्या हो जाएगा 0.4 so इस case में मैं क्या करूँगा भाया इस case में मैं करूँगा हमारे पास में कितने coins है नो में से मैंने ऐसे चूज करना है कि नो में से एक नो में से एक आने की और फिर बाद में बताये कि जीरो पॉइंट शिक्स यहां पर नाइन बार यार है और जीरो पॉइंट फॉर एक बार यार है ठीक है सरी मैंने कुझे गल्प तो नहीं कर दिया ना हाँ सभी तो इसकी जो वैल्ली हो जाएगा जीरो पॉइंट जीरो पॉइंट एक हेड आने की प्रावबिटी कितनी है उसकी प्रावबिटी यह है यह मतलब बैसिकली एक सेंपलिंग आपको पता ही है कि सेंपल के ओपर किस तरीके से आम निकल लगाते हैं और इसी तरीके से अब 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 चुकि मैंने यहां पर वैल्यू डिटमाइन कर ली तो अब मैं क्या गरूंगा इसके आगे हैं इसे कहते हैं likelihood probability ऐख लेकली हूड प्रावबिटि इससे तो हमारा काम नहीं चलेगा हमें किसमें इंट्रस्टेड है हमें तो इसमें इंट्रस्टेड है यह पैरेमिंटर में इंट्रस्टेड है कि यह यह आने की प्रावबिटी क्या यह बताओ वहिए हमें इसमें इंट्रस्ट है हमें इसमें इंट्रस्ट नहीं है है process नहीं है हमें इसमें इंट्रेस्ट है कि यह जो पैरेमिटर है इसके आने की प्रॉपिटी 0.5 आने की प्रॉपिटी का क्या है जब मैं ये सेंपल लेकर चल रहा हूं तो यह क्या हो गया भाई या बेस थे और मोगी बेस थे और में हमें पता ही है किस तरीके basically 0.036 plus 0.009 that is equal to 0.80 ठीक है इसके आने के प्रावबिटी यह है तो कुछ इस तरीके से मैं इसके उपर काम करूँगा तो I hope आपको यह समझ में आया हो और फिर बाद में यह ले जावकर यह value ले जावकर अब यह तो आगई A के लिए हैं इसी तरीके से हैं प्रावबिटी यह भी निकाल लो E के एसाब से और इस बार 0.09 डाल दूँगा है यहाँ पर 0.036 plus 0.009 that is equal to 0.20 ठीक है यह डाल दिया तो इसी के एसाब से यहाँ पर देखिए मैं यहाँ पर 0.80 और 0.20 में डाला अब 0.80 को जब मैं multiply करूगा यह फिर इन values को मैं multiply करूगा यह क्या है यह probability है ठीक है यह probability है किसकी A आने की A आने की probability कितनी हो सकती इतनी हो सकती B आने की probability कितनी हो सकती इतनी हो सकती इस sample के अनुसार ठीक है इस sample में अगर ए इतनी बार आ सकता है अगर ए आकर फिर कितने head आ रहे हैं वन टू थ्री फोर 4 head आ रहे हैं तो पहली बात तो ए आने की probability क्या है 0.45 फिर 4 बार head आने की probability कितनी है multiplied by 4 तो उसकी value क्या हो जाएगी 2.2 head है ना और इसी तरीके से tell भी हो जाएगा 0.45 को multiply करेंगे 6 है तो मतलब इसी तरीके से यह भी आ जाएगा ठीक है तो sorry 0.045 नहीं होगा इसका tell के लिए हो जाएगा 0.55 multiply by tell 6 तो इस तरीके से हम करेंगे तो tell की value भी आ जाएगी okay so I hope इसी अनुसार हम इन सारी values को निकालते रहें coin A के लिए coin A से associated coin B से associated पहले sampling के लिए second sample के लिए third के लिए fourth के लिए fifth के लिए इसे करते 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 coin A से associated सारा data निकाल निकाल निक और coin B से associated सारा data निकाल अब थोड़ा सा उपर चलते हैं जब हमें यह चीज आ जाती है सारा data आ जाता है ठीक है तो हम अराम से parameter को estimate कर सकते हैं और नई value निकाल सकते हैं तो step two में मैं क्या करूंगा मैं basically number of heads divided by number of head plus number of tell करके करके मैं यह estimator की values को fix कर लूँगा coin A के लिए और coin B के लिए ठीक है और इसे कहते है maximization step maximization step में मैंने यह किया basically इसके साथ में 0.71 आया और यहां पर 0.58 आया अब सेम चीज इसी के साथ में दोराई मैंने जाना वही सेम चीज इस sample के साथ में इस parameter के साथ में likelihood probability निकालने की पात में उसकी actual power, actual probability निकालने है actual probability हमें पताई है उसका हो गया यह formula इस parameter की होने की probability क्या है जब sample यह है ठीक है तो वह लेकर मैंने यहां पर update कर दूएँ अपडेट करके फिर इससे associated जितने भी number of head है, उनकी coin values, number of heads और number of tells associated with these coins मैं update करूँगा, फिर से maximization step में probability estimation निकाल लूँगा, एक time क्या आएगा ना, एक time आएगा जहां पर ये change होना बंद कर देगा, ठीक है, इसके अंदर जो change होगा, वो बहुत ही छोटा change होगा, तो उस time पर हम रुख जाएंगे, उस time पर हम रुख जाएंगे, तो वो मतलब यहां पर 0, फिर बाद में second step में 1, फिर 2, ऐसे करते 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 करते, मतलब any step में जाते हैं, जहां पर भी हम रुखेंगे, जिस estimation पर भी आप रुखेंगे, वही estimation उसकी probability होगी, इसी process को हम क्या बोलते हैं, इस step जहां पर expectation हो रही है, और य इसी को हम expectation and maximization algorithm बोलते हैं, I hope आपको यह समझ में आया, so चलिए एक बार मैं EM algorithm के बारे में आपको थोड़ा सा और बता देता हूँ, इसके number of steps और उसके बारे में मैं बता देता हूँ आपको, तो आपका यह जो है, क्लियर हो जाएगा, सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं, initial value हम एक लेके चलते हैं, initial value लेके चलते हैं, फिर हम expectation step में जाते हैं, expectation step में हम वो calculate करते हैं, initial values के साथ में, और determine करते हैं, उसकी actual probability और likelihood probability, फिर हम maximization step में जाते हैं, और हम यह देखते हैं, कि यह converged हुआ या नहीं हो, मतलब कि क्या further पिछले वाले में और आगे वाले में क्या changes हैं, अगर बड़ा changes हैं, जिसे की 0, parameter 0 और 1 के अंदर, अगर बड़ा changes आया, suppose यहाँ पर आया 4, 5, तो हमें दिख रहा है कि change हो रहा है, अगर change हो रहा है, तो हम next process में जाएंगे, अब suppose यहाँ पर आ रहा है, 4, 5, 1, यहाँ पर इतना बड़ा change नहीं है, ठीक है, तो यहाँ पर हम रुख जाएंगे, तो हम देखेंगे कि it is converged or not, it is converged or not, if it is converged, so we'll stop, if it is yes, we'll stop, if it is not converged, so at that particular time the problem will arise, not a problem, it will start doing same thing further, okay, so मैं उसको समझा चुगा हूँ आपको, मैं basically इसको Gaussian mixture model के साथ मैं आपको एक बर बताना चाहूँ ना, कि Gaussian mixture model के साथ में कैसे काम करता है, वो basically होता क्या है, क्योंकि हमारे जो, मैंने जो काम किया है, वो Gaussian mixture model के अंदर ही मैंने वो बनाया है, GMM के साथ में बनाया है, ठीक है, so GMM is defined as mixture model, that has a combination of unspecified probability distribution function, यह एक mixture model है, basically नाम से पत्ता चल रहा है, which consists, it has combination of the unspecified probability distribution, distribution function, okay, so GMM also requires essential statistics value, such as mean हो गया, उसके अदर डिशन हो गया, parameters हो गया, it is used to estimate the parameters of the probability distribution, to best fit the density of a given training data set, जो given training data set है, उसकी density को best तरीके से fit करने के लिए, हमें उसके parameters की बहुत values की जरुवत, जैसे कि मैंने देखा, theta 1 और theta 2 किस तरीके से हमने किया, तो यहाँ पर भी basically हमारे पास में अलग-अलग mean होगे, standard deviations होगे, आप दूसरे parameters होगे, वो हमारे पास में जरुवत होती है basically, ठीक है, so Gaussian distribution में आपने पता ही है, यह कुछ इस तरीके से काम करता है, so although there are plenty of techniques available to estimate the parameter of GMM, the maximum likelihood estimation, या estimation maximum, यही बोलते हैं, maximum likelihood, likelihood, estimation, तो इसमें हम क्या करते हैं, likelihood निकालते हैं, और फिर बाद में, उसका maximization निकालने के, उसका differentiation निकाल लेते हैं, अना, so यह एक popular technique है, so let's understand a case where we have a data set with multiple data points, generated by two different processes, however, both processes contain a similar Gaussian probability distribution and combined data, hence, it is very difficult to discriminate which distribution a given point may belong to, the process used to generate the data point represent a latent variable or unobservable data, जिसे हम कहें दें कई बार हम कोई data point ही छोड़ दिये, यह न, कि भाई यह किससे बिलॉग कर रहा है, किससे नहीं बिलॉग कर रहा है, हम यह ही छोड़ दिये कई बार, in such cases the estimation maximization algorithm is one of the best technique, which helps us to estimate the parameters of the Gaussian distribution in the EM algorithm, each step estimates the expected value of each latent variable, जो भी latent variable है, उसकी वो expectation निकालेगा, और फिर M step में उसको optimize करने में help करेगा, ठीक है, so M step helps in optimizing them significantly using the maximum likelihood estimation, maximum likelihood likelihood estimation के चलते हैं, वो उसको करेगा, so अगर आपको maximum likelihood के बारे में अगर जाना है, so आप basically इसके बारे में और भी जान सकते हैं, अगर आप further कोई और वीडियो को अगर आप इसके लिए देखते हैं, so वहाँ पर भी आप जाकर इसके बारे में देख सकते हैं, अगर आप चाहते हो कि मैं बता हूँ, थोड़ा का मैं आपको intuitively इसके बारे में बता सकता हूँ कि किस तरीके से एक काम करता है, so basically estimator जो होते हैं, parameters estimation एक बहुत ही अच्छी technique है, जिसके तहत हम बहुत सारी चीजों को देख सकते हैं, so basically उसमें होता क्या है, कि हम arguments next, करते हैं, theta1 of theta2, i equal to 1 से लेकर, n तक fx of xi, that is theta1 and theta2, के लिए हम ये चीज ढूटते हैं, so basically कैसे काम करता है, हम i equal to 1 से लेकर n तक, सबसे पहले हम उसका estimation निकाल लेते हैं, likelihood निकाल लेते हैं, इसको माल लिया, suppose कि हमारे पास में ये एक function हो गया, so pmf हो गया, हम बन्नोली के साथ में जाते हैं, तो बन्नोली के साथ में हमें पता है number of p, one minus p, ये likelihood हो गया, n minus w के लिए, so, इसको हम pw और one minus p, w की form में लिख देते हैं, ठीक है, functions, probabilities basically, ठीक है, फिर, जब हम इसे maximize करने की बात कर रहे हैं, तो हम क्या करेंगे, log ले लेंगे, log ले लेंगे दोनों तरफ, so, इधर भी मैंने log L ले लिया, और इधर भी मैंने log, पहले step में मैंने ये किया, फिर बाद में मैंने इसका differentiate कर दिया, so, मेरे को पता है, अगर मैं इसका differentiation करोगा, with respect to P, probability के respect में, तो ये आ जाएगा मेरे पास में, इसको मैं directly HP बोलते हैं, so, ये हो गया मेरे पास में, sorry, DP के respect में मैंने इसको differentiate किया, so, इसको मैं further इस तरीके से भी लिख सकता हूँ, क्या, W log P, प्लस, अंदर गया तो ये हो गया, log log 1 minus, sorry, W log 1 और log P, इसको मैं 1 minus P लिख देता हूँ, sorry, मैंने मैं इसको खोल लेता हूँ, log P w plus log 1 minus P w, log की एक property होती है, उसके तहत मैं इस तरीके से लिख दिया, 1 minus P, चलिए, फिर further मैं इसको, जो मैंने differentiate किया इसको, तो यहां पर यह आ जाएगा W, इसका जाए 1 upon P plus W, 1 upon 1 minus P, और इसका जाएगा 0, इसका जाएगा 1, जाएगा 1, यह N minus W है, sorry, N minus W, N minus W, N minus W, यह 6 मैंने करती है, और जब मैं इसका फॉर्दर वो करूंगा, खुलूंगा इसको, तो यह आ जाएगा, maximize करना है न, तो इसको equal to 0 रखना है मैंको, तो W, 1 minus P, equal to NW, P, so यहाँ से P की वेल्यू आजाए, W upon N, number of heads upon total sample values, ठीक है, तो इस तरीके से, मैं maximum, likelihood, estimation की बात करता हूँ, यही तो मैंने किया, कि भाई, number of head कितने थे, upon my total numbers, ठीक है, मैंने वहाँ पर क्या किया, number of, मतलब, जब मैंने उसकी real probability निकाले तो कुछ इसी तरीके से, मैंने निकाली कि number of heads कितने थे, और divided by total number of all that, तो उसी तरीके से, मैंने वहाँ निकाला है, यहाँ पर देखिए, यहाँ क्या किया, number of heads divided by total number of all, so W upon N, वही estimation के काम में आता है, इसे ही कहते है, maximum likelihood technique, maximization step में हम यही करते हैं, और यहाँ पर estimation हो गया, basically, ठीक है, तो यही मैंने किया, यह बहुत ही famous technique है, so this is all about maximum likelihood, इसके बारे में अगर आपको और जानना है, तो आप मतलब YouTube अगर आप पर जाकर, और भी वीडियो, multiple वीडियो, इससे associated देख सकते हैं, मैंने बहुत सारी चीज़े यहाँ पर आपको करवा दी है, तो आपको देखने की जरुत नहीं है, ठीक है, so this is all about maximum likelihood estimation, अगली वीडियो में मैं आपको करवाँगा, के मीन, और उसके बाद में मैं जो आपका problem है, program है, मुसको accomplish करेंगे, ठीक है, so thank you for watching my this video, happy learning,